गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। edushala आपके लिए एक वर्ष की कंप्लीट करंट लेके आ रहा है, जो कि संपूर्णता से आपके करंट को कंप्लीट करता है। तो पहले हम कोविड नाइन्टीन से स्टार्ट करते हैं। कोरोना वायरस की उत्पत्ति वुहान शहर से हुई, जो कि चीन में है। कोविड नाइन्टीन का स्रोत सार्स को टू वायरस है, जो कि फेफड़े को प्रभावित करता है। जनवरी 2020 में डब्ल्यू एच ओ ने इसे नोवेल कोरोना वायरस 2019 नाम दिया। 11 फरवरी 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने इसे वायरस का नाम कोविड नाइन्टीन रखा। मार्च 2020 में डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी घोषित किया। मार्च 2020 को भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे लागू किया। तो इसकी डेट थोड़ा याद रखिएगा, 11 मार्च 2020 को कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए भारत सरकार ने महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे लागू किया। भारत सरकार ने आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के तहत फेस मास्क और सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु के रूप में घोषित किया है। कोविड, इसका फुल फॉर्म है corona virus disease. PPE kit का फुल फॉर्म है personal protective equipment. RT PCR का फुल फॉर्म है real time polymer chain reaction. SARS का फुल फॉर्म है severe acute respiratory syndrome. Covid nineteen को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य हरियाणा है। कोरोना वायरस के चलते भारत में प्रथम बार जनता कर्फ्यू 22 मार्च 2020 को लगाया गया। सबसे पहले पंजाब राज्य ने कोरोना वायरस के कारण पूर्ण कर्फ्यू को लगाया। कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य राजस्थान। कोरोना वायरस के संपूर्ण कोरोना वायरस के कारण संपूर्ण भारत में प्रथम बार लॉकडाउन कब लगा? 23 मार्च 2020 को। कोरोना वायरस ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए प्रधानमंत्री मोदी द्वारा किस फंड की घोषणा की गई? तो पीएम केयर फंड की घोषणा की गई। रिलायंस ने भारत का पहला कोविड समर्पित अस्पताल मुंबई में स्थापित किया या खोला। बहुप्रचलित दवा हाइड्रो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन का भारत सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्माता है और हाइड्रोक्लोरिक क्लोरोक्वीन मलेरिया की दवा है। विश्व स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाइड्रोक्लोरोक्वीन को अनुसूची एच वन दवा के रूप में सूचीबद्ध किया है। कोविड नाइन्टीन से संक्रमित होने वाले पहले प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन थे, जो कि ब्रिटेन के थे।
कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से बाहर होने वाला पहला देश कनाडा बना। कोविड 19 की जगह वजह से टोक्यो ओलंपिक एक साल के लिए रद्द कर दिया गया है। पुणे स्थित आणविक नैदानिक कंपनी ने माईलैब कोविड 19 परीक्षण के लिए टेस्ट किट बनाई। भारत की पहली कोविड 19 टेस्ट बस महाराष्ट्र में लॉन्च की गई। कोविड 19 संबंधी टेस्ट, तो कोविड 19 को टेस्ट करने के जो तरीके हैं हम उन पे देखते हैं। RTPCR test, rapid antibody test, rapid antigen test और ट्रू नेट टेस्ट। एक मास्क अनेक जिंदगी योजना ये मध्य प्रदेश ने चलाई। उद्देश्य इसका कोविड 19 के संक्रमण से बचाव के लिए भारत में मास्क पहनने को लेकर जागरूकता अभियान करना। मिशन जीरो, मुंबई से मिशन जीरो की शुरुआत हुई। इसके तहत मेडिकल टीम लोगों के घर घर जाके कोविड 19 जांच हेतु स्क्रीनिंग करेगी। कोविड 19 के समय चलाए गए महत्वपूर्ण ऑपरेशन, ये ऑपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। ऑपरेशन नमस्ते ये भारतीय सेना द्वारा चलाया गया। वंदे भारत मिशन ये विदेशों में फंसे 14,800 भारतीय नागरिकों को घर लाने के लिए चलाया गया। मिशन सागर कोविड 19 से निपटने के लिए मालदीव, मेडागास्कर, सेशल्स और कोरो कोमोरोस, फिर से सुनिए, मालदीव, मेडागास्कर, सेशल्स और कोमोरोस की आ-, को आवश्यक खाद्य वस्तुएं प्रदान करने के लिए तथा आयुर्वेदिक दवाओं की आपूर्ति करने के लिए मिशन सागर चलाया गया। ऑपरेशन समुद्र सेतु कोविड 19 के शुरुआती दिनों में मालदीव में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए भारतीय नौसेना का ऑपरेशन था। कौन सा? ऑपरेशन समुद्र सेतु। जो मालदीव में फंसे थे भारतीय, उनको लाने के लिए नौसेना का ऑपरेशन था। ऑपरेशन संजीवनी, ये कोविड 19 से निपटने के लिए भारत ने इस ऑपरेशन के तहत मालदीव को 6.2 टन दवाएं उपलब्ध कराई। किसको? तो मालदीव को। तो ऑपरेशन संजीवनी मालदीव से संबंधित है। प्रोजेक्ट प्लेटिना, ये महाराष्ट्र सरकार ने कोविड 19 के लिए सबसे बड़ा प्लाज्मा थेरेपी परीक्षण शुरू किया, जिसे प्रोजेक्ट प्लेटिना नाम दिया गया। प्लाज्मा थेरेपी पर परीक्षण करने वाला यह देश का पहला राज्य है। कोविड 19 रोगियों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक दिल्ली में खोला गया। ठीक है, प्लाज्मा थेरेपी को मेडिकल साइंस की भाषा में प्लाज्मा फेरिसिस नाम से जाना जाता है। प्लाज्मा थेरेपी से तात्पर्य ऐसी प्रक्रिया से है जिसमें खून के तरल पदार्थ या प्लाज्मा को रक्त कोशिकाओं से अलग किया जाता है। इसके बाद किसी भी व्यक्ति के प्लाज्मा के अनहेल्दी टिश्यूज मिलते हैं तो उसका इलाज समय रहते शुरू किया जा सकता है।
Sardar Patel institute of medical science plasma अनुसंधान करने वाला पहला केंद्र बना। कौन सा? Sardar Patel, Sardar Vallabh Bhai Patel institute of medical science plasma अनुसंधान करने वाला पहला केंद्र बना। कोविड नाइन्टीन से संक्रमित व्यक्तियों को परिवहन के लिए इवैक्यूएशन बैग को किसने डिजाइन किया? डीआरडीओ ने। तो अगर पूछेगा कैजुअलिटी इवैक्यूएशन बैग किसने बनाया, तो डीआरडीओ ने बनाया। और कैजुअलिटी एक इवैक्यूएशन बैग किस लिए है, तो ये कोविड नाइन्टीन से संक्रमित व्यक्ति जो हैं उनके परिवहन के लिए है। भारत की पहली परीक्षण किट पैथोडिटेक्ट को बनाने में किस महिला ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो पैथोडिटेक्ट को बनाने में मीनल दखावे भोसले, मीनल दखावे भोसले, इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। किस परियोजना के तहत आईआईएससी बेंगलुरु ने एक स्वदेशी वेंटिलेटर का प्रोटोटाइप विकसित किया है? तो प्राण, प्राण परियोजना के तहत बेंगलुरु ने, आईआईएससी बेंगलुरु ने स्वदेशी वेंटिलेटर का प्रोटोटाइप विकसित किया है। ट्विटर के सीईओ जैक डोर्सी ने कोविड नाइन्टीन से मुकाबला करने वाले चैरिटी को एक बिलियन डॉलर दान देने की घोषणा की है। तो कोविड नाइन्टीन के कारण भारत और चीन ने अपने राजनीति राजनयिक संबंधों की सत्तरवीं वर्षगांठ के सारे कार्यक्रम स्थगित कर दिए। तो अगर पूछता है कि कोविड नाइन्टीन के कारण किन दो देशों ने अपने राजनयिक संबंधों के सत्तर वर्ष सत्तरवीं वर्षगांठ के कार्यक्रम को स्थगित कर दिया, तो भारत और चीन है। कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते वर्चुअल टी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया और इसकी अध्यक्षता सऊदी अरब ने की। किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को फैलाने से बचाने के लिए पान मसाला गुटखा को खाना और वितरण पर रोक लगा दी? उत्तर प्रदेश ने। कोरोना वायरस को फैलने से बचाने के लिए किस राज्य सरकार ने च्यूइंगम की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया? तो हिमाचल प्रदेश ने। पान गुटखा पर किसने? उत्तर प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश ने किस पर लगाया? च्यूइंगम पे लगाया। भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए कवच नामक केंद्र की स्थापना की है। तो भारत सरकार का विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग जो है उसने कवच नामक केंद्र की स्थापना की है कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए। कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना मध्य प्रदेश ने शुरू की। कोविड नाइन्टीन लक्षणों की रैपिड स्क्रीनिंग के लिए तिरंगा नामक वाहन लॉन्च किया गया। किसने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है केरल ने। पथानामथिट्टा जिला में लॉन्च किया है। कोविड इंडिया सेवा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया। क्या किया गया? कोविड इंडिया सेवा स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है।
कोविड इंडिया सेवा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। संशोधित महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत स्वास्थ्य कर्मियों पर हमला की जांच तीन दिन के अंदर पूरी की जाएगी। तो ये अधिनियम याद रखिएगा, महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे है। छात्रों और शिक्षकों के साथ ऑनलाइन संवादों के लिए लॉकडाउन लर्नर्स श्रृंखला यूनिसेफ की शुरुआत हुई। किसकी? छात्रों और शिक्षकों के साथ ऑनलाइन संवाद के लिए लॉकडाउन लर्नर्स श्रृंखला यूनिसेफ की शुरुआत की। नासा ने कोविड नाइन्टीन महामारी के इलाज के लिए वाइटल नामक वेंटिलेटर विकसित किया है। तो वाइटल नामक वेंटिलेटर किसने विकसित किया है? तो नासा ने विकसित किया है। वेंटिलेटर से भाग जाने वाले लोगों को पकड़ने के लिए क्वारंटीन ऐप तैयार किया गया है। किसने किया है? आईआईटी बॉम्बे ने। कोविड नाइन्टीन से ग्रसित मरीजों को उनके वार्ड में खाद्य एवं दवाएं वितरित करने के लिए वार्ड वार्ड लॉन्च किया आईआईटी रोपड़ ने। आईआईटी कानपुर ने शुद्ध नामक एक अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर प्रोडक्ट विकसित किया है, जो मोबाइल की सहायता से चलने वाली डिवाइस है। यह डिवाइस कैमरे को रोगाणु रहित कर सकता है। आईआईएम कोझिकोड ने कोविड फाइव डॉट इन नामक वेबसाइट विकसित की है, जो सभी कोविड नाइन्टीन संबंधित सेवाओं और मदद के लिए वन स्टॉप डिजिटल डायरेक्टरी का काम करेगी। वास करो ऐप आईआईटी दिल्ली ने चलाया है। वास करो ऐप किसने लॉन्च किया है? आईआईटी दिल्ली ने। दिल्ली में राधा स्वामी स्पिरिचुअल सेंटर को कोविड नाइन्टीन मरीजों की देखभाल करने हेतु एक केंद्र के रूप में विकसित किया जा रहा है। किसको? राधा स्वामी स्पिरिचुअल सेंटर को। यह दुनिया का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन सुविधा केंद्र होगा, जिसमें दस हजार बेड होंगे। तो ध्यान रखिएगा, राधा स्वामी स्पिरिचुअल सेंटर दिल्ली में है और इसे कोविड नाइन्टीन से लड़ने वाले मरीजों की देखभाल करने के लिए केंद्र के रूप में विकसित किया जा रहा है। ई विद्या कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा चलाया गया, इसका उद्देश्य क्या है? कोविड नाइन्टीन से प्रभावित हो रहे शिक्षा को बेहतर बनाने के लिए छात्रों को घर पर ही पाठ्यक्रम पीडीओ उपलब्ध कराए जाएंगे। ये कक्षा बारहवीं तक के लिए है। Yes year of awareness of science and health कार्यक्रम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा लॉन्च किया गया है। उद्देश्य इसका कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा हेतु सार्वजनिक जागरूकता को बढ़ावा देना। रूहदार क्या है? एक प्रकार का वेंटिलेटर है। कोरोना संक्रमित कोरोना संक्रमितों के शव को दफनाने और दाह संस्कार को बाधा उत्पन्न करने वाले को तीन साल की सजा देने की घोषणा तमिलनाडु ने की है। उम्बारे door step anganwadi, Umbare oblique door step anganwadi नामक पहल की शुरुआत गुजरात ने की है। तो इसको हम इस तरह कह सकते हैं, उम्बारे या डोर स्टेप आंगनबाड़ी नामक पहल की शुरुआत गुजरात ने की है। हम हार नहीं मानेंगे शीर्षक गीत जारी किया है एचडीएफसी बैंक ने।
कोविड नाइन्टीन के खिलाफ एकजुट रहने के लिए यूनाइटेड वी फाइट गीत किसने लॉन्च किया है? भारतीय संस्कृति संबंधित परिषद। तो फिर से सुनिए, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ एकजुट रहने के लिए यूनाइटेड वी फाइट गीत किसने लॉन्च किया है? तो भारतीय संस्कृति संबद्ध परिषद ने। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोविड नाइन्टीन पर कोविड कथा मल्टीमीडिया गाइड को लॉन्च किया है। ड्यूटी करने वाले डाक कर्मी यदि कोरोना का का शिकार हो जाते हैं तो केंद्र सरकार उन्हें दस लाख रुपए का मुआवजा देगी। यात्रु यात्रियों के लिए कोरोना वायरस रक्त परीक्षण शुरू करने वाली दुनिया की पहली एयरलाइंस कौन है? इमीरेट्स है। कौन है? अमीरात एयरलाइंस। फिर से सुन लीजिए, यात्रियों के लिए कोरोना वायरस रक्त परीक्षण शुरू करने वाली कौन सी एयरलाइंस है? पहली एयरलाइंस तो अमीरात है, अमीरात एयरलाइंस। ऑपरेशन शील्ड दिल्ली सरकार ने चलाया, जिसका उद्देश्य क्या है? कोविड नाइन्टीन से अधिक प्रभावित इलाकों को पूरी तरह से सील करना। सुकून सुकून कोविड नाइन्टीन पहल जो जम्मू कश्मीर में लॉकडाउन के दौरान मनोवैज्ञानिक प्रभावों को दूर करने वाले उपायों को दूरदर्शन पर प्रस्तुत करने हेतु इस पहल की शुरुआत की गई है। इसका उद्देश्य लोगों के मानसिक रूप से स्वस्थ रखना है। कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने मणिपुर की खुडोल पहल को विश्व के शीर्ष दस पहलों में शामिल किया है। किसको? मणिपुर की खुडोल पहल को किसने शामिल किया है? तो संयुक्त राष्ट्र ने विश्व की शीर्ष दस पहलों में शामिल किया है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखिएगा। इस पहल ने सौ स्वयंसेवकों का दल गठित किया जिन्होंने दैनिक वेतन भोगी एवं एड्स प्रभावित लोगों को भोजन एवं स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान की। स्वदेश पहल वंदे भारत मिशन के तहत भारत लौटने वाले नागरिकों को कौशल मानचित्रण हेतु। तो स्वदेश पहल किस लिए किया गया है? जो वंदे भारत मिशन के तहत विदेशी भारत मतलब भारतीय नागरिक जो विदेशों से भारत लाए गए हैं उनको कौशल मानचित्रण है, तो उनका एक कौशल मानचित्रण किया जाएगा। आरोग्य सेतु ऐप के बारे में देखते हैं। तो आरो आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च होने के मात्र तेरह दिनों में दुनिया का सबसे ज़्यादा डाउनलोड किया जाने वाला ऐप बना। आरोग्य सेतु ऐप केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत कार्य कर रहे राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया है। तो आरोग्य सेतु ऐप किसने लॉन्च किया है? केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स एवं खाद्य प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। और इसके तहत कोई व्यक्ति कोविड नाइन्टीन से संक्रमित व्यक्ति जो किसी छह बेटी किसी में संपर्क में आता है तो उस व्यक्ति को सचेत कर देता है। आरोग्य सेतु ऐप के जरिए जुटाए गए डाटा को केंद्र सरकार <clears throat> कितने दिनों तक रखती है? तो 180 दिन तक रखती है, छः महीने तक। Aarogya Setu app IVRS interactive virus response system, ये केंद्र सरकार ने तमिलनाडु सरकार के सहयोग से यह पहल शुरू की है।
और यह सेवा उन लोगों के लिए है जो स्मार्टफोन का उपयोग नहीं करते। यह सिस्टम एक मिस्ड कॉल द्वारा ही सक्रिय किया जा सकता है। युक्ति पोर्टल, युक्ति पोर्टल किसने शुरू किया है? तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने शुरू किया है। और इसका काम क्या है? तो इसके, इसने कोरोना वायरस के लिए मंत्रालय द्वारा किए गए प्रयासों की निगरानी करेगा। यह पोर्टल कोरोना वायरस की वजह से सामने आ रही चुनौतियों की हर आयाम को समग्र और व्यापक तरीके से दिखाएगा। आई गॉट पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो आई गॉट पोर्टल मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने दीक्षा प्लेटफॉर्म पर स्वास्थ्य कर्मचारियों एवं कोविड नाइन्टीन के लिए आगे खड़े योद्धाओं को प्रशिक्षित करने के लिए digital learning platform I got को कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इसमें ध्यान रखिएगा, मेन चीज़ जो है आई गॉट किस पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने digital learning platform, digital learning platform के माध्यम से जो कोरोना वायरस से योद्धा लड़ रहे हैं उनको प्रशिक्षित करने के लिए लॉन्च किया गया है। तो इसमें मानव संसाधन विकास मंत्रालय का कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग ने इसको लॉन्च किया है। जीवन शक्ति योजना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा उद्देश्य क्या है? शहरी महिलाओं को मास्क बनाने के लिए प्रोत्साहित करना तथा उन्हें आजीविका हेतु वित्तीय सहायता प्रदान करना। प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना के तहत मरीजों एवं बुजुर्गों के दरवाजे तथा अनिवार्य सेवाएं एवं दवाएं पहुंचाने वाले फार्मासिस्ट को किस नाम से पुकारा जाता है? तो स्वास्थ्य के सिपाही। ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री जन औषधि योजना के तहत मरीजों और बुजुर्गों के दरवाजे तथा अनिवार्य सेवाएं एवं दवा पहुंचाने वाले फार्मासिस्ट को स्वास्थ्य के सिपाही नाम से जाना जाता है। एप्पल ने गूगल के साथ मिलकर ब्लूटूथ आधारित Covid nineteen contact tracing platform बनाया है। तो एप्पल ने गूगल के साथ मिलकर ब्लूटूथ आधारित Covid nineteen contact tracing platform बनाया है। टीबी की बीमारी का पता लगाने वाले ट्रूनेट मशीन को आईसीएमआर ने कोविड नाइन्टीन परीक्षण के इलाज की इजाज़त दे दी है। तो ध्यान रखिएगा, ट्रूनेट क्या है? तो ट्रूनेट टीबी की बीमारी का परीक्षण करने वाला यंत्र है जो कि अब कोविड नाइन्टीन का भी परीक्षण करेगा। इसकी इजाज़त आईसीएमआर ने दे दी है। नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी ने स्वस्थ वायु के नाम से एक नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर बनाया है। और कोविड नाइन्टीन के समय दवाओं दवाएं ये सॉरी कोविड नाइन्टीन के समय सेवाएं देने के लिए राज्य के पुलिसकर्मियों को मध्य प्रदेश सरकार ने कर्मवीर पदक से सम्मानित किया। तो कर्मवीर पदक से किसे सम्मानित किया गया? तो पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया गया। किसने सम्मानित किया? मध्य प्रदेश सरकार ने सम्मानित किया। क्यों सम्मानित किया? कोविड नाइन्टीन के समय सेवाएं देने के लिए। ठीक है। भारतीय नौसेना द्वारा विकसित की गई पीपी किट का नाम क्या है? नवरक्षक नाम है उनका।
भारतीय नौसेना ने भारतीय नौसेना के दक्षिणी नौसेना कमान ने कोविड नाइन्टीन मरीजों को एयरलिफ्ट करने के लिए एयर इवैक्यूएशन पोर्ट का निर्माण किया है। राज्य के विभिन्न जो प्रवासी कामगार लौटे हैं उनके लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना किसने चलाई है? तो मुख्यमंत्री स्वराज स्वरोजगार योजना उत्तराखंड सरकार ने चलाई है। कोबैस six hundred sorry six thousand eight hundred क्या है? तो कोबैस six thousand eight hundred COVID nineteen के मरीजों की जांच के लिए परीक्षण मशीन है। कोविड नाइन्टीन से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश स्लोवेनिया है। कोविड नाइन्टीन के चलते सरकार ने निर्माताओं, सप्लायर और ग्राहकों के लिए कौन से health care supply chain portal की शुरुआत की है? तो आरोग्य पथ। प्लाज्मा थेरेपी में से कौन राज्य से प्लाज्मा थेरेपी से किस राज्य में देश के सबसे पहले मरीज की छुट्टी हुई? कर्नाटक। कर्नाटक ने 18 जून 2020 को मास्क दिवस मनाया। कोरोना संकट से निपटने और स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ाने के लिए दो हज़ार दो सौ मिलियन यूरो का करार भारत ने फ्रांस के साथ किया है। तो कोरोना संकट से निपटने के लिए और स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ाने के लिए 200 मिलियन यूरोपीय यूरो का 200 मिलियन यूरो का करार हुआ है भारत और फ्रांस के बीच में, ध्यान रखिएगा। Safe online learning in the time of COVID nineteen नामक बुकलेट लॉन्च की है मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने। कौन सी? Safe online learning in the time of COVID nineteen नामक booklet. Lockdown, nation, living and other stories के लेखक कौन हैं? शोभा डे। कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए कीटाणुनाशक स्प्रे अनन्या को किसने विकसित किया है? तो अनन्या को defence institute of advance technology Pune ने किया है। अनन्या को का को विकसित defence institute of advance technology Pune ने किया है। रोजगार सेतु पोर्टल जो प्रवासी मजदूरों को रोजगार देगी किस राज्य ने शुरू की है? तो मध्य प्रदेश ने शुरू की है। मध्य प्रदेश ने दिव्यांग आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना योद्धा का दर्जा देने की घोषणा की है। फिर से सुन लीजिए, मध्य प्रदेश ने दिव्यांग आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना योद्धा की दर्जा देने की घोषणा की है। डब्ल्यू एच ओ ने जीवन रक्षक तकनीकी की समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए कोविड नाइन्टीन टेक्नोलॉजी एक्सेस पूल का लॉन्च किया है। कोविड अब पूछेगा इस तरीके से कि टेक्नोलॉजी एक्सेस पूल किसने लॉन्च किया है, तो टेक्नोलॉजी एक्सेस पूल का लॉन्च डब्ल्यू एच ओ ने किया है। किस लिए किया है? तो जीवन रक्षक तकनीक की समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए। कोविड नाइन्टीन का इलाज करने के लिए कोरोनिल एंड स्वाश्री आयुर्वेदिक दवाएं पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड ने लॉन्च की है। मानव अधिकारों पर कोविड नाइन्टीन के प्रभाव का अध्ययन करने के लिए के एस रेड्डी की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। यह समिति बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। के एस रेड्डी।
WHO ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए एक स्वतंत्र पैनल का गठन किया है, जिस पैनल की अध्यक्षता कौन करेगा? हेलेन क्लार्क और Ellen Johnson Sirleaf. Helen Clark और एलेन जॉनसन सर लीफ। ओडिशा ने कोविड नाइन्टीन महामारी में डॉक्टरों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए डॉक्टरों की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ से बढ़ा के पैंसठ वर्ष कर दी। प्रवासी रोजगार ऐप की शुरुआत किसने की? सोनू सूद ने। सोनू सूद ने प्रवासी रोजगार ऐप की शुरुआत की है। कोविड नाइन्टीन लॉ लैब शुरू किया WHO ने कानूनी ढांचा लागू कर महामारी से निपटने के लिए। केंद्र सरकार ने 20 अगस्त को कर्मचारी राज्य बीमा निगम की बैठक में कोरोना संकट में बेरोजगार हुए कामगारों को उनके पिछले तीन महीनों के वेतन का 50 प्रतिशत रकम देने की घोषणा की है। इसका लाभ लगभग 40 लाख कामगारों को मिलेगा। उन्होंने 24 मार्च से 31 दिसंबर 2020 के लिए अपनी नौकरी खोई। असम सरकार ने कोरोना के कारण ऑन ड्यूटी मृत पत्रकारों एवं अन्य कर्मचारी को 50 लाख रुपए बीमा कवर देने की घोषणा की है। वाहन मित्र योजना आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा लॉन्च की गई है, जहां के सीएम कौन है? जगमोहन रेड्डी। उद्देश्य इसके तहत लॉकडाउन से प्रभावित ऑटो और टैक्सी चालकों को दस हजार की वित्तीय सहायता दी जाएगी। वाहन मित्र योजना आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा। आजीविका हस्तक्षेप योजना ओडिशा सरकार। जीवन नव आजीविका हस्तक्षेप योजना ओडिशा सरकार। सीएम कौन है वहां का? नवीन पटनायक। आजीविका हस्तक्षेप योजना का उद्देश्य क्या है? किसानों, प्रवासी मजदूरों तथा कोरोना प्रभावित लोगों को आजीविका में मदद करना। इसके लिए सरकार ने जून 2020 से मार्च 2021 तक सत्रह हजार करोड़ रुपए खर्च करने की घोषणा की है। आजीविका हस्तक्षेप योजना उड़ीसा सरकार द्वारा चलाई गई है। इसका उद्देश्य किसानों, प्रवासी मजदूरों, कोरोना प्रभावित लोगों को आजीविका में मदद करना है। इसके लिए सरकार ने जून 2020 से मार्च 2021 तक सत्रह हजार करोड़ खर्च करने की घोषणा की है। कोरोना वायरस से निपटने के लिए जी ट्वेंटी देशों ने ग्लोबल इकोनॉमी में पाँच ट्रिलियन यूएस डॉलर देने की घोषणा की है। कोरोना वायरस के प्रकोप से लड़ने के लिए एसबीआई ने वर्ष 2019-20 के अपने वार्षिक लाभ का 0.25% सरकार को देने की घोषणा की है। एडीबी ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जूझ रहे सदस्य देशों के लिए वित्तीय पैकेज को तीन गुना बढ़ाकर बीस अरब डॉलर, बीस अरब डॉलर कर दिया है। भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन संबंधी निजी क्षेत्र, गैर सरकारी संगठन और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ समन्वय हेतु एक समिति का गठन किया है, जिसकी अध्यक्षता अमिताभ कांत कर रहे हैं और ये अमिताभ कांत नीति आयोग के सीईओ हैं। इसका उद्देश्य विश्व बैंक, एशियन विकास बैंक, संयुक्त राष्ट्र एजेंसी के साथ मुद्दों का समाधान करना है। सात अप्रैल को दिल्ली सरकार ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए फाइव टी प्लान योजना लागू की। फाइव टी में क्या है? Testing, tracing, treatment, team work and tracking. Uttarakhand स्थित देश के सबसे पुराने राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट ने जानवरों के लिए देश की पहली क्वारंटाइन सुविधा स्थापित की है, जानवरों को कोविड नाइन्टीन से बचाने के लिए। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने stay home India with book पहल की है और नेशनल बुक टेस्ट की, नेशनल बुक ट्रस्ट की वेबसाइट पर लॉन्च की है। उत्तर प्रदेश सरकार ने वायरस से निपटने के लिए टीम इलेवन की स्थापना की है। झारखंड सरकार ने लॉकडाउन के दौरान आवश्यक वस्तुओं और सेवाओं के वितरण में कार्यरत लोगों को ई पास जारी करने के लिए प्रज्ञान नामक मोबाइल ऐप जारी किया है। तो ये पूछेगा वो कि टीम इलेवन किस राज्य की है, तो उत्तराखंड की है। प्रज्ञान किस राज्य की है, झारखंड की है। भारत का पहला इंटरनेट नियंत्रण रोबोट जिसे कोरोवाट नाम दिया गया है, ठाणे के एक इंजीनियर ने विकसित किया है। यह रोबोट कोविड नाइन्टीन मरीजों का इलाज कर रहे डॉक्टर अस्पतालों को सहायता प्रदान करेगा। इंटरनेट तकनीक का उपयोग करने वाला यह विश्व का पहला रोबोट है। क्या नाम है इसका? कोरोवॉट। मध्य प्रदेश ने मास्क नहीं पहनने वालों के लिए रोको टोको अभियान शुरू किया है। किल कोरोना अभियान मध्य प्रदेश सरकार ने चलाया है और इसके तहत डोर टू डोर सर्वेक्षण किया जाएगा। नमस्ते ओवर हैंडशेक अभियान कर्नाटक सरकार ने चलाया है। ब्रेक द चैन कार्टून अभियान केरल सरकार द्वारा चलाया गया है। राज्य के विभिन्न भारत के विभिन्न राज्यों में ग्राउंड जीरो पर ब्रेक द कोरोना चैन नामक जागरूकता अभियान शुरू कर किया है इफ्को ने। किसने? ब्रेक द कोरोना चैन नामक जागरूकता अभियान इफ्को ने लागू किया है, यह जारी किया है। व्यवहार परिवर्तन अभियान नीति आयोग और बिल ग्रेट, नीति आयोग और Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा जारी किया गया है। उद्देश्य क्या है? देश के अनलॉक होने के दौरान लोगों के बीच कोविड सुरक्षित व्यवहार सुनिश्चित करना, जैसे मास्क पहनना, सामाजिक दूरी बनाना, हाथ की सफाई इत्यादि। सुरक्षित दादा दादी और नाना नानी अभियान यह नीति आयोग द्वारा शुरू किया गया है। इसके तहत कोविड नाइन्टीन के दौरान वरिष्ठ नागरिकों के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। भारत सरकार द्वारा एक वायरस ट्रैकिंग ऐप लॉन्च किया गया है जिसे कोरोना कवच नाम दिया गया है। यह इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय तथा केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय के संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। रूस के सेचेनोव विश्वविद्यालय ने कोरोना वैक्सीन के ह्यूमन ट्रायल के सभी चरण को पूरा कर लिया और कोरोना वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल को पूरा करने वाला रूस दुनिया का पहला देश बन गया। और इसका नाम जिस वैक्सीन का क्या रखा गया? स्पुतनिक फाइव।
स्पुतनिक फाइव ध्यान रखिएगा। अमेरिका ने अपने देश में कोविड नाइन्टीन के कारण आए आर्थिक संकट के बाद इकतीस दिसंबर 2020 को ग्रीन कार्ड और गैर प्रवासी कार्य वीजा को निलंबित कर दिया। ऐसा उसने अपने देश के नागरिकों को नौकरी देने के लिए किया है। डब्ल्यूईएफ ने कोरोना वायरस के प्रभाव से निपटने के लिए डब्ल्यूएचओ के सहयोग से कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। भारत की पहली कोरोना वैक्सीन कोवा कोवाक्सिन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर द्वारा भारत बायोटेक के साथ मिलकर तैयार किया गया है। आ, कोड क्या है इसका? तो code B B V one one five two, B B V one five two. भारतीय वायुसेना ने कोविड नाइन्टीन से पीड़ित रोगियों के परिवहन हेतु अर्पित नामक एक पृथक परिवहन का विकास किया है या विकसित किया है। अर्पित, ध्यान रखिएगा। अब सरकार की विभिन्न योजनाएं दी हुई हैं, तो सरकार की योजनाओं को हम बाद में देखेंगे, अभी उससे जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको चीज़, उन चीज़ों को देख लेते हैं, फिर हम इन योजना पे लौटेंगे। योजनाओं पे हम लौटेंगे, पहले हम कर लेते हैं। ये देखिए, ये प्रमुख रिपोर्ट है 2020 के दौरान जो आई हुई है। स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2020 पांचवा संस्करण है। जारीकर्ता कौन है? तो केंद्रीय आवास और शहरी मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा सर्वेक्षण किया गया। जनसंख्या के आधार पर शहरों के वर्गीकरण पर रैंकिंग जारी की गई है। रिपोर्ट में इंदौर को लगातार चौथी बार प्रथम स्थान मिला है। तो 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में सबसे स्वच्छ शहर इंदौर है। नोट, इस सूची में बिहार का पटना शहर सबसे नीचे सैंतालीसवीं रैंकिंग पे है। ध्यान रखिएगा, 10 लाख से अधिक आबादी में पटना शहर स्वच्छता में सबसे नीचे 47वीं रैंक पे है। 1 लाख से 10 लाख तक, यानी 10 करोड़ से, अ, ये 10 लाख से कम की आबादी वाले में, जो कि 1 से 10 लाख तक की आबादी के हैं, उनमें क्या है, अंबिकापुर प्रथम स्थान पे है। और फिर इसमें सबसे नीचे बिहार का गया है तीन सौ बयासीवीं रैंक में। तो ध्यान रखिए, 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में सबसे गंदा शहर पटना है। 10 लाख से कम, मतलब 1 से 10 लाख की आबादी वाले शहरों में सबसे गंदा शहर गया है। 1 लाख से कम आबादी वाले शहरों में महाराष्ट्र के 3 शहर कराख, ससवाड़ और लोनावाला सबसे स्वच्छ शहर के रूप में चुना गया है। वाराणसी को सर्वश्रेष्ठ गंगा शहर घोषित किया गया है। भोपाल को सबसे स्वच्छ राजधानी घोषित की गई है। जालंधर छावनी बोर्ड को सबसे स्वच्छ छावनी बोर्ड घोषित किया गया है। छत्तीसगढ़ को सबसे स्वच्छ राज्य का खिताब दिया गया है।
अभी देखते हैं कचरा मुक्त शहरों के स्टार रेटिंग रिपोर्ट 2019-20 केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। रिपोर्ट में पाँच स्टार रेटिंग मात्र छह शहरों को दिया गया, तीन स्टार रेटिंग पैंसठ शहरों को, एक स्टार रेटिंग सत्तर शहरों को। तो पाँच स्टार रेटिंग में ध्यान रखिए, कचरा मुक्त शहरों के स्टार रेटिंग आप पढ़ रहे हैं तो कचरा मुक्त शहरों के स्टार रेटिंग में पांचवा स्टार जिसको जिसको मिला है वो अंबिकापुर है छत्तीसगढ़ का, राजकोट है गुजरात का, सूरत है गुजरात का, मैसूर है कर्नाटक का, इंदौर है मध्य प्रदेश का, नवी मुंबई है महाराष्ट्र का। तीन स्टार सर्वाधिक चौंतीस शहर महाराष्ट्र के हैं तीन स्टार पाने वाले। अब राज्यों के ease of doing business index को देख लेते हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा रैंकिंग जारी की गई है, ये चौथा संस्करण है। Ease of doing ease of doing ranking को बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान के अंतर्गत development for promotion of industry and internal trade मतलब DPIIT द्वारा तैयार किया गया है। उद्देश्य घरेलू और वैश्विक निवेशकों को आकर्षित करने, कारोबारी माहौल के सुधार कर राज्यों के बीच प्रतिस्पर्धा पैदा करना है। प्रथम स्थान आंध्र प्रदेश का है, सबसे नीचे का स्थान त्रिपुरा को मिला छत्तीसवां, बिहार को छब्बीसवां स्थान प्राप्त हुआ। सबसे नीचे का स्थान बिहार को है छब्बीसवां, ध्यान रखिएगा। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भी बिहार को छब्बीसवां स्थान। सुशासन सूचकांक 2019, सुशासन सूचकांक को राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों को तीन भागों में विभाजित करके निकाला गया है, बड़े राज्यों, पूर्ववर्ती राज्यों और पहाड़ी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों। तो बड़े राज्यों में ओवरऑल परफॉर्मेंस में प्रथम स्थान पर तमिलनाडु है, अंतिम स्थान पे झारखंड है। तो गुड गवर्नेंस के मामले में सुशासन सूचकांक में तमिलनाडु प्रथम स्थान पे आ गया और झारखंड अंतिम स्थान पे चला गया। पूर्वोत्तर में पहाड़ी राज्यों में प्रथम स्थान पे हिमाचल प्रदेश और अंतिम स्थान पे अरुणाचल प्रदेश। केंद्र शासित प्रदेशों में पौंडीचेरी, केंद्र शासित प्रदेशों में पौंडीचेरी को प्रथम स्थान मिल गया और अंतिम स्थान लक्षद्वीप को मिला है। नीति।